इस श्रृंखला में आज फिर आप सबका स्वागत अभिनंदन करते हुए Hindi साहित्य के एक महत्वपूर्ण कालखंड, जिसे हम आधुनिक Hindi साहित्य, Hindi काव्य का स्वर्णयुग भी कहते हैं, उसे हम छायावाद के नाम से जानते हैं। उस छायावादी काव्य के चार प्रमुख आधार स्तंभ माने जाते हैं, जिसमें से एक महत्वपूर्ण और लब्ध प्रतिष्ठ स्तंभ है सुमित्रानंदन पंत। पंत जी कोमलकांत पदावली के सृजक माने जाते हैं। उन्होंने अपनी काव्य रचनाओं के माध्यम से खड़ी बोली गद्य पर विशिष्ट अधिकार के माध्यम से न केवल Hindi साहित्य में अपितु भारतीय वांग्मय में अपनी एक विशिष्ट पहचान बनाई है। पल्लव की भूमिका ने और उस भूमिका में विवेच्य विषय और भाषा सौष्ठव, इसने पंत जी को एक विशिष्ट पहचान और अलग पहचान दिलाई है। पंत जी छायावादी कविता के मर्मज्ञ रचनाकार हैं और उन्होंने अपनी छोटी बड़ी कविताओं के माध्यम से काव्य प्रतिभा का, वह काव्य प्रतिभा जो ईश्वर प्रदत्त भी है और प्रकृति के चितेरे के रूप में, प्रकृति के मर्मज्ञ के रूप में पंत जी ने अपने साहित्य से अपने आप को Hindi जगत के सामने प्रस्तुत किया। इसलिए उन्हें प्रकृति के सुकुमार कवि के रूप में भी जाना जाता है। आधुनिक Hindi कविता जिसकी शुरुआत भारतेंदु युग से होती है, यह आधुनिक Hindi कविता ही नहीं अपितु गद्य के शुभारंभ का काल भी है।
इससे पहले के तीनों कालखंडों में आदिकाल, भक्तिकाल और रीतिकाल, इनमें बड़े बड़े विश्व स्तरीय कवि हमें देखने को मिलते हैं, यह हम सब जानते भी हैं। लेकिन छायावाद के चारों कवि जो उसके प्रवर्तक हैं, जयशंकर प्रसाद महाकवि हैं, कामायनी और आंसू और लहर जैसी, झरना जैसी रचनाओं के सृजक हैं, स्कंदगुप्त, चंद्रगुप्त, ध्रुवस्वामिनी, अजातशत्रु जैसे नाटकों के रचनाकार हैं, कंकाल और तितली जैसे विलक्षण उपन्यास उनकी लेखनी से निकलते हैं और अविस्मरणीय कहानियां उन्होंने दी हैं। ऐसे प्रवर्तक कवि जयशंकर प्रसाद, उनके अतिरिक्त जो तीन कवि हैं वो तीनों भी, चाहे वो महादेवी वर्मा हो, चाहे सूर्यकांत त्रिपाठी निराला हो या सुमित्रानंदन पंत हो, ये सभी बहुत विराटत्व वाले कवि हैं। इन्होंने गद्य और पद्य पर अपने पूर्ण अधिकार से जो हस्ताक्षर किए हैं वो Hindi जगत की, Hindi साहित्य की एक बड़ी उपलब्धि है। इसलिए जो श्रेष्ठ छायावादी कवि चार जिनकी चर्चा की जाती है, उनमें प्रतिनिधि कवि के रूप में सुमित्रानंदन पंत को भी याद किया जाता है। इन्हें छायावादी चतुष्ट के नाम से भी जाना जाता है। चतुष्ट यानी चार कवि जिनकी चर्चा अभी हमने की। सुमित्रानंदन पंत का रचना काल बाकी के तीनों कवियों की तुलना में विस्तृत रहा, अधिक विस्तृत रहा। लगभग साठ साल तक वो अपनी लेखनी से, यानी छह दशक तक वो अपनी लेखनी से Hindi साहित्य को, भारतीय वांग्मय को उपकृत करते रहे। प्रकृति, जीवन और मनुष्य, यानी मानव, मानव जीवन और प्रकृति का वैभव, इनका एक अटूट रिश्ता, एक अभिन्न संबंध बनता है। और इस यथार्थ रिश्ते को पंत जी ने नैनीताल की, उत्तराखंड की उन पर्वत श्रृंखलाओं में रहकर जिस निकटता से जिया और अनुभव किया है, उसके साक्षी बने हैं, उन सब का ऐसा जीवंत और विश्वसनीय चित्रण अन्यत्र दुर्लभ है। मृदुमंद मंद मंथर मंथर, इस तरह की जो शब्दावली है, ये पंत की कविता में हमें मिलती है, वो वास्तव में अप्रतिम है और अन्यत्र दुर्लभ भी है। पंत जी का जीवन, उनका व्यक्तित्व, उनका रचना संसार इस बात का साक्षी है कि सारस्वत अनुकंपा और कृपा उन पर निश्चित रूप से थी, जो उनके रचना धर्मिता से, रचना संसार से उद्घाटित भी होती है। 20 मई सन 1900 में पंत जी का जन्म हुआ था, लगभग आज से 120 वर्ष पहले। कौसानी, जो अल्मोड़ा में, उत्तराखंड में एक महत्वपूर्ण दर्शनीय स्थल है, पर्यटन स्थल है, पर्वत श्रृंखलाओं का विलक्षण वैभव और सौंदर्य वहां विकीर्ण है। ऐसे कौसानी शहर में अल्मोड़ा के उनका जन्म हुआ। उनकी माता सरस्वती देवी थी। यही कारण है कि सारस्वत कृपा भी पंत जी पर विशेष रूप से बनी हुई थी। पिता गंगा दत्त पंत थे। वो न केवल एक कवि, एक गद्यकार, अपितु एक सशक्त पत्रकार भी थे। मतवाला नाम की पत्रिका, जो कि छायावादी दौर की बड़ी प्रसिद्ध कविता थी, उस पत्रिका का पंत जी ने संपादन भी किया और अनेक प्रकार की रचनाओं से, छोटी बड़ी कविताओं से, काव्य संग्रहों से, गद्य लेखन से बहुत महत्वपूर्ण भूमिकाओं के लेखन से उन्होंने Hindi साहित्य को समृद्ध किया, नई दिशाएँ, नए आयाम दिए, चिंतन और वैचारिकता का एक संपुट उनके द्वारा लिखी गई भूमिकाओं में हमें देखने को मिला। कविता की सैद्धांतिकी पर उन्होंने बहुत विस्तार से बात की। वह कार्य जो संस्कृत काव्यशास्त्र में संस्कृत के प्रतिष्ठित आचार्यों ने किया, उन सब के परिप्रेक्ष्य में पंत जी ने भी अपनी रचनाओं की भूमिका में अपने आलोच्य धर्म का, अपने आलोचक धर्म का परिचय दिया। पंत जी ने सन 1961 में शरीर छोड़ दिया। कुल इकसठ वर्ष की आयु उन्होंने प्राप्त की और इस आधार पर, उनके समग्र अवदान के आधार पर यह कहा जा सकता है कि निराला के कालजयी साहित्य का अन्य विकल्प साहित्यिक धरा पर दुर्लभ है तो पंत का भी कोई दूसरा सानी, कोई दूसरा विकल्प हमें नहीं मिलता। उन्होंने प्रकृति के जैसे चित्र, जैसे बिंब कविताओं में, गद्य भाषा में उकेरे हैं, वो वास्तव में उन्हें विलक्षण बना देते हैं। पंत जी को पद्म भूषण, ज्ञानपीठ, साहित्य अकादमी, सोवियत लैंड पुरस्कार, नेहरू पुरस्कार के नाम से जिसे जाना जाता है, इन राष्ट्रीय स्तर के महत्वपूर्ण पुरस्कारों से, सम्मानों से सम्मानित किया गया। वस्तुतः इन सम्मानों का ये सम्मान था, पुरस्कार था, जो पंत जी ने स्वीकार किए। प्रकृति के चितेरे कवि, सुकुमार कवि, पंत का अगर हम जन्म देखें तो अल्मोड़ा में 32 किलोमीटर की दूरी पर कौसानी गाँव वहाँ पर हुआ था और उनकी माता ने मूर्छित अवस्था में उन्हें जन्म दिया था। यानी पंत जी के जन्म के बाद के समय वो शरीर छोड़ देती हैं।
इसलिए कवि ने स्वयं पंत जी ने लिखा भी, मातृ चेतना शिशु को दे प्राणों का संबल, अंतर्हित जब हुई भाग्य छल कहिए विधि बल। वास्तव में विधना के आगे, विधि के आगे, नियति के आगे हम सब विवश होते हैं। लेकिन ये कितनी विकट स्थिति और वेदना की कितनी गहन अनुभूति होगी कि पंत जी का जन्म हुआ और उसी समय माता का निधन हो गया। ये एक बड़ा निर्मम आघात था जिनको पंत जी ने सहन किया और आजीवन उसकी अनुभूति उनके साथ जुड़ी रही। इस निर्मम आघात को कौसानी की ममतामयी समदृष्टि प्रकृति भी नहीं सह सकी। इसलिए पंत जी को अपने विशाल स्नेहिल अंक का प्रश्रय ही नहीं दिया उस प्रकृति ने, बल्कि वह सब भी वरदान रूप में प्रदान किया जो एक स्नेहिल धात्री, ये जो धरती है कौसानी की, उसने मातृत्व की तरह पंत जी को वह सब दिया जिसकी एक बालक को अपेक्षा होती है। यही कारण है कि प्रकृति के अंक में ही लालन पालन होने से प्रकृति उनका प्रिय विषय बन गई। उसी प्रकृति में उन्होंने मां को देखा, पिता को देखा, भाई, सखा, मित्र, शिक्षक, प्रेयसी, सब कुछ वो प्रकृति में देखते रहे। इसलिए प्रकृति के प्रति उनका जो लगाव था, जो रुझान था, वह स्तुत्य था। पंत जी ने स्वयं लिखा भी, मां से बढ़कर रही धात्री, तू बचपन में मेरे हित, धात्री कथा रूपक भर तूने किया जनक बन पोषण, मातृहीन बालक के सिर पर वरद हस्त धर गोपन। वास्तव में प्रकृति का वह वरद हस्त पंत जी के सर पर सदा बना रहा और उसके प्रति वो उपकृत भी रहे और बार बार कृतज्ञता ज्ञापित करते रहे। इसलिए उन्होंने मां से बढ़कर स्थान उसी धरती, उसी पृथ्वी, उसी प्रकृति का स्वीकार किया। वास्तव में लालन पालन, पोषण, दुलार सब उसी प्रकृति के आंगन में उन्हें मिला।
पंत जी के वश में शास्त्रज्ञ विद्वान, सेना अध्यक्ष, ज्योतिषी, वैद्य, कवि सब थे। यानी वो उनके प्रशंसक, उनके अनुयायी इस रूप में उपस्थित थे। पंत जी के पूर्वज श्री पुरुषोत्तम दास अपनी वीरता के लिए प्रसिद्ध थे। पंत जी के वंश में और उनके मैत्री परिकर में, उनके परिवार के सदस्यों में सेना, सेनानी भी थे, ज्योतिषाचार्य भी थे, चिकित्सक और वैद्य भी थे और युद्धवीर, धर्मवीर ये सब भी थे। उनके दादा श्री मदन नारायण के पास एक बड़ी संपदा थी। साठ गाँव उनके अधीन थे। संस्कृत के प्रकांड विद्वान के रूप में, पंडित के रूप में वो लब्ध प्रतिष्ठित थे। पिता गंगादत्त अंग्रेजी और संस्कृत के प्रकांड विद्वान थे। माता सरस्वती देवी अत्यंत व्यावहारिक और कुशल गृहिणी के रूप में प्रसिद्ध थी। पंत जी अपने माता पिता की आठवीं संतान थे। उनके तीन भाई हरदत्त, रघुवर दत्त और देवी दत्त और चार बहनें बसंती, माधवी, रुक्मिणी और गौरी थी। सुमित्रानंदन पंत ने पाँच वर्ष की अवस्था में गाँव की पाठशाला, जो कि कौसानी स्कूल से तीसरी कक्षा पास की और आगे पढ़ने के लिए वो अपने भाई देवीदत्त के साथ अल्मोड़ा चले गए। तो प्रारंभिक शिक्षा कोसानी के स्कूल में तीसरी कक्षा तक और उसके बाद फिर अल्मोड़ा जाकर उन्होंने आगे की शिक्षा दीक्षा ग्रहण की। आठवीं कक्षा में जब वो अध्ययनरत थे तब उनका परिचय श्री गोविंद वल्लभ पंत से हुआ और उनके भतीजे श्यामाचरण तथा इलाचंद जोशी जैसे साहित्यकारों से हुआ। इससे पंत जी की साहित्यिक अभिरुचि और बढ़ गई। साहित्य के प्रति आस्था में निरंतर वृद्धि होती चली गई। ऐसा कहा भी जाता है कि साहित्य की श्रीवृद्धि संसर्ग से, संस्कार से, परिकर और परिवेश से भी होती है। गोविंद वल्लभ पंत स्वयं भी नाटककार के रूप में, रचनाकार के रूप में प्रसिद्ध रहे हैं। तो पंत जी के संसर्ग में आने से, इलाचंद जोशी के संसर्ग में आने से सुमित्रानंदन पंत की साहित्यिक श्रीवृद्धि हुई, अभिरुचि में बढ़ोतरी हुई। अल्मोड़ा में सुमित्रानंदन पंत बहुत कम समय तक रह पाए। उन्हें आगे पढ़ाई के लिए मंजले भाई के साथ सन 1918 में बनारस जाना पड़ा। बनारस जो उस समय शिक्षा का प्रमुख केंद्र माना जाता था, वहाँ से हाई स्कूल की परीक्षा पास की और सन 1919 में जुलाई माह में वो प्रयाग के म्योर सेंट्रल कॉलेज में इंटर कक्षा में प्रविष्ट हुए। प्रयाग पंत जी को सर्वाधिक प्रसन्न करने वाला स्थान बना। उससे बहुत विमुग्ध हुए, प्रभावित हुए। यहाँ वे रामचंद्र टंडन, परशुराम चतुर्वेदी, जस्टिस कैलाशनाथ, बाबूराम सक्सेना, धीरेन्द्र वर्मा, अवधेश प्रताप सिंह और रघुवीर सहाय आदि ऐसे प्रतिष्ठित और बड़े रचनाकारों के संपर्क में आए। काव्य रचना का जो बीज पंत जी के हृदय में अल्मोड़ा में पड़ा था, बनारस में आते हुए उसमें अंकुर प्रस्फुटित हुए और वह व्यावहारिक रूप से प्रयोग में दिखाई देने लगा। उसमें अंकुरित होने के साथ साथ पुष्पित पल्लवित होने के संकेत भी मिलने लगे। यही कारण है कि पंत जी की यात्रा कौसानी, अल्मोड़ा, बनारस, इलाहाबाद, प्रयाग यहां होती रही और उनका साहित्यिक संस्कार प्रखर होता रहा, प्रबल होता रहा। उनकी काव्य रचनाओं में वीणा बहुत प्रसिद्ध काव्य रचना मानी जाती है, जिसमें प्रथम रश्मि महत्वपूर्ण है। ग्रंथि एक दूसरी रचना है, जिसमें कुछ कविताओं के चयनित अंश संकलित हैं और प्रकृति दर्शन विशेष रूप से इस रचना में देखने को मिलता है।
पल्लव जो पंत जी को अत्यधिक प्रसिद्धि दिलाती है, जिसकी भूमिका ने समालोचना के क्षेत्र में, कविता की सैद्धांतिकी के क्षेत्र में अपनी विशेष पहचान बनाई, उस पल्लव में पर्वत प्रदेश, पूर्व संधि, परिवर्तन, आंसू, मोह, बादल, मौन निमंत्रण, ये सब कविताएं जिनका संग्रह किया गया। उसके बाद गुंजन नामक काव्य संग्रह देखने को मिला, जिसमें गुंजन शीर्षक से तपरे मधुर मधुर मन, मैं नहीं चाहता चिर सुख, भावी पत्नी के प्रति, अनजान, ज्योतिमय जीवन, एक तारा, नौका विहार, तेरा कैसा गान, इन सब कविताओं का संग्रह हमें मिलता है। पांचवा काव्य संग्रह युगपथ के नाम से प्रकाशित हुआ। द्रुत झरो जगत के जीर्ण पत्र, बांसों का झुरमुट, ताज, मानव, संध्या, भारत गीत, इन कविताओं का संग्रह मिलता है। और युगवाणी नाम से एक अन्य संग्रह कविता का आया, जिसमें युगवाणी, नवदृष्टि, पुण्य प्रसून, गंगा की सांझ, गंगा का प्रभात, युग संघर्ष, इन सबको कविताओं को समाहित किया गया। स्वर्ण किरण नाम से जो काव्य संग्रह आया, उसमें रजत आप, स्वर्ण निर्झर, हिमाद्रि और समुद्र और कौवे के प्रति गीत विहग, इसी तरह स्वर्ण धूलि नामक रचना में स्वर्ण धूल, ज्योति वृषभ, प्रच्छन्न मन, सृजन शक्तियां, चौथी भूख, जन्मभूमि, लोक सत्य, मर्म कथा, ये सब संग्रहित हैं। उत्तरा भी बहुत चर्चित काव्य रचना है। उत्तरा, युग छाया, युग संघर्ष, युग विहग, जागरण गान, मेघों के पर्वत, रूपांतर, काव्य चेतना, नव पावक। इसी तरह अतिमा, जिसमें नव अरुणोदय, गीतों का दर्पण, आह्वान, वाणी काव्य संग्रह, जिसमें अंतर्ध्वनि, कृतज्ञता और वाणी, <clears throat> विकास क्षेत्र, घोंगे शंख, चैतन्य सूर्य, भारत माता आत्म प्रसारण, कला और बूढ़ा चांद, इसमें बूढ़ा चांद, धेनुए, गीत खग, पाद पीठ, अवरोहण, वरदान, देन, सिंधु मंथन और लोकायतन, जिसमें पूर्व स्मृति और किरण वीणा, जिसमें सूर्योदय, रस सूर्योदय, वंशी, विहंगिनी, लक्ष्य, सर्प रज्जु भ्रम, नया बोध, खोज, ऐसी कविताएं संग्रहित की गईं। पौ फटने से पहले इसमें अंधकार, प्रीति चंदिरा, मां धरती, कवि, प्रेमा, भवजीवन, दारुण रण, जन्म दिवस, इसी तरह की स्वर्णिम रथ चक्र में उच्छ्वास, आंसू और आंसू दो, छाया, अशोकवन, मर्यादा पुरुषोत्तम के प्रति, हिमाद्री, बुद्ध के प्रति और इसी तरह पतझड़ में एक भाव क्रांति, पवन पुत्र, गिरि कोयल, तारा चिंतन, गीत दूत, गीत प्रेरणा, ऋतु पतझड़ आदि, मानदंड, वेणी, जीवन कर्म, चारवाक, गीतों का स्रोत, सौंदर्य भैरवी और गीत हंस में धरती के खूंटे से आंख मूंदता अब मैं, ये तमाम तरह की वन्य विहग, अब भी व्यक्तिमुखी मन, मैं जनभू का कवि हूँ, ऐसे ही शंख ध्वनि में संक्रांति और कला की सार्थकता आदि इन कविताओं का संग्रह पंत जी ने किया। तो हम देख सकते हैं कि पंत जी का जो रचना संसार है वो बहुत बड़ा रचना संसार है, इसलिए बहुत लंबे समय तक उन्होंने साहित्य सृजन किया, गद्य पद्य में अपनी लेखनी का लोहा मनवाया। ऐसे महान कवि, ऐसे लोक विश्रुत और लोक प्रसिद्ध कवि सुमित्रानंदन पंत हैं, जिनकी रचनाओं को, जीवन व्यक्तित्व और कृतित्व को हम इस कार्यक्रम के माध्यम से जान रहे हैं। अभी हम इसे यहीं विराम देते हैं, फिर इसी को अगले बार आपके समक्ष रखेंगे, प्रस्तुत करेंगे, विवेचना करेंगे। आज्ञा दीजिए, नमस्कार।